Normalisation में सर हम बहुत ज्यादा टच करके आए तो हमारा स्कोर कम हो जाता है क्या? बच्चों नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो आप एक बात ध्यान रख लो, चाहे आप 160 टच करो, 160 में से अगर आपने 100 क्वेश्चन सही किए हैं और एक बच्चे ने 130 में से 100 क्वेश्चन सही कर दिए, क्या ये वाला ज्यादा बढ़िया रहेगा? नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है बच्चों। मैं Normalisation की अंदर की बात बता रहा हूं, एक गवर्नमेंट सर्वेंट होने के नाते आपको एक अंदर की बात बता रहा हूं बच्चों कि Normalisation क्या होता है। Normalisation वो होता है कि जिस बच्चे ने, मान के चलिएगा एक ऐसा प्रश्न आया, अब देखिए दो सेम बच्चे हैं एक ही पेपर में, ये भी 100 करके आया, ये भी 100 करके आया सेम पेपर में, लेकिन इसके मार्क्स ज्यादा है इसके कम है। ऐसा क्यों? तो बच्चे सोचते हैं ये ज्यादा टच करके आया हुआ इसलिए इसके कम है। नहीं, जा बराबर भी टच करके आए हो तब भी इसके ज्यादा आ जाते हैं, तब भी इसके ज्यादा आ जाते हैं। अगर टच भी बराबर किए तो वो क्या कारण है? वो ये कारण है कि इसने हो सकता है उन प्रश्नों का जवाब दिया हो जिनका जवाब किसी के पास ना हो, या जिनका जवाब बहुत कम बच्चों ने दिया हो, और इसने सिर्फ वो प्रश्न किए हैं जो लगभग सबके सही होते हैं, मतलब नॉर्मल क्वेश्चंस का जवाब दिया है। इसने कुछ ऐसे क्वेश्चन कर दिए जिसको हल कर पाना औरों के लिए मुश्किल काम था, तो Normalisation में यह ऊपर जाएगा। ठीक है, ये होता है Normalisation. कभी आप सोचो कि ज्यादा टच करेंगे तो ज्यादा नुकसान होगा, ऐसा कुछ नहीं होता बच्चों।